Hello students, welcome back to your channel Bright Side Commerce. आज हम टॉपिक स्टार्ट करेंगे जो सम बेसिक कंसेप्ट का सेकंड टॉपिक है, Consumption goods capital goods के बारे में, यानी कि Consumption goods या consumer goods और capital goods के बारे में डिस्कस करेंगे। Consumer goods जो आम भाषा में अपन जो लैंग्वेज में बोल सकते हैं, जो भी गुड्स डायरेक्ट सेटिस्फाई करें ह्यूमन वांट्स को। मैंने एग्जांपल भी ले रखे हैं। Capital goods में जो वो होते हैं जो प्रोड्यूसर यूज करते हैं, ऐसे गुड्स जो प्रोड्यूसर के द्वारा यूज किए जाए या डायरेक्टली उनको सेटिस्फाई करें, ठीक है, तो वो capital goods होते हैं। वन बाई वन देखते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट होता है consumer goods के बारे में। तो consumer goods, इन गुड्स को भी चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। पहला है durable goods, semi durable goods, non durable goods और सर्विसेज। तो सबसे पहले गुड्स के भी टाइप होते हैं। तो सबसे पहले होता है ड्यूरेबल गुड्स, जो लॉन्ग टाइम के लिए परचेज किए जाते हैं, मतलब कि वो लॉन्ग टाइम तक चलते हैं। तो दोज गुड्स, इसमें यहाँ पे गुड्स कर लेना आप, those goods which can be use for several year, मतलब कि जो लगातार लॉन्ग टाइम तक चलते हैं, ठीक है, ऐसे गुड्स जो लॉन्ग टाइम के लिए परचेज किए जाते हैं, कंज्यूम किए जाते हैं। जैसे कि इसके एग्जांपल ले सकते हो normal TV, radio, scooter, washing machine, जो भी लॉन्ग पीरियड तक चलते हैं और जिसकी कॉस्ट भी हाई वैल्यू की होती है, ठीक है, उसे बोलते हैं ड्यूरेबल गुड्स। सेमी ड्यूरेबल, अब ड्यूरेबल से थोड़ा कम है, सेमी ड्यूरेबल मतलब कि दोनों को काफ़ी बार इनको मिक्स करके बोल दिया जाता है। तो सेमी ड्यूरेबल कौन से गुड्स होते हैं? Those goods which can be use for period of one year, मतलब कि लगभग उनकी एक साल के अंदर वो डैमेज हो जाते हैं, एक साल तक उनको यूज कर सकते हैं। जैसे normal example clothes, furnitures, electricity goods छोटे मोटे होते हैं, वो जल्दी से एक साल के अंदर वो ख़राब भी हो जाते हैं। उसके बाद में नॉन ड्यूरेबल Consumption goods कौन से होते हैं? ऐसे गुड्स जो, जिनका टाइम पीरियड नहीं होता, मतलब कि एक बार यूज करने के बाद में वो ख़त्म हो जाते हैं। तो सबसे पहले होता है those goods which can use a single act of the consumption, मतलब कि एक बार उसका कंज्यूम कर लिया उसके बाद में वो ख़त्म हो जाते हैं, उनका बार बार यूज़ नहीं कर सकते। जैसे एलपीजी यूज़ कर लिया, मिल्क, इनका इनका पेट्रोल वगैरह, इनका एक बार कंज्यूम करने के बाद में वो उनका टाइम ड्यूरेशन ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो ये है नॉन ड्यूरेबल गुड्स, ठीक है। सर्विसेज, इसके बाद में फोर्थ पॉइंट में बांट दिया सर्विसेज। देखो सर्विसेज ऐसी अ, अ, जो नॉन मटेरियल गुड्स जिसे बोल सकते हैं हम, मतलब गुड्स के रूप में नहीं मिलती हमें, नॉन मटेरियल गुड्स इन्हें बोलते हैं, जो डायरेक्टली ह्यूमन वांट्स को सेटिस्फाई करती हैं डायरेक्ट। जैसे कि हमने कोई भी लॉयर वगैरह हायर किया, ठीक है, डॉक्टर से हम कोई भी सर्विसेज ले रहे हैं, ठीक है, तो ये सब उसके बदले में उन्हें सर्विसेज के अंदर काउंट किया जाता है। तो हमने क्या देखा consumer goods के अंदर, consumer goods भी जो अपन कंज्यूम करते हैं हाउस होल्ड पर्पज़ के लिए, वो भी चार कैटेगरी थी। पहला durable, semi durable, non durable और सर्विसेज। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। इसके बाद में टॉपिक आता है अपना capital goods का। तो capital goods क्या होते हैं? Capital goods are those goods which are use in the process of production.
And which are are high value. These goods are fix asset of the goods जो सिर्फ उनसे प्रोडक्शन किया जा सके, ठीक है। और उनको बेसिकली यूज कौन कर सकता है, एक प्रोड्यूसर ही यूज करता है, उन्हें प्रोड्यूसर ही खरीदता है, क्योंकि उन्हें और गुड्स बनाने होते हैं, उन गुड्स को मैन्युफैक्चर करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा कि जैसे कि कोई भी मशीन वगैरह खरीदी जाती है, उसके बाद में यहाँ पे एक बात, एक कन्फ्यूज़न और आ जाता है कि कई सारे के सारे जो मशीन होते हैं वो क्या capital goods होते हैं। तो हम इसमें क्वेश्चन बनता है कि all machine are not a capital goods, मतलब कि सभी मशीनें क्या नहीं होती, capital goods नहीं होती। तो इसमें क्या बात जानने की भाई कैसे नहीं होती, तो आप ध्यान से समझना। It must be borne in mind that all machine are not capital goods. A sewing machine in a tailoring shop is a fixed asset of a tailor. It is this capital good. इसे क्या बोला जाएगा, capital goods. लेकिन वही machine with the consumer household is not a capital goods. अगर कंज्यूमर उसे हाउस होल्ड के लिए, घर के लिए यूज करता है तो उसे capital goods नहीं बोला जाता। It is simply a durable consumer goods बोला जाएगा। अगर कोई भी प्रोड्यूसर होता है, टेलर शॉप है, उसने खरीदी और उससे और कपड़े वगैरह बना के सिलाई करके वो सेल कर रहा है, तो इसलिए जो उसके लिए जो प्रोड्यूसर के लिए यानी कि क्लोथ सिलाई कर रहा है तो उसके लिए वो फिक्स capital कहलाएगी, ठीक है। और वहीं अगर इसी मशीन को घर के पर्पज से यूज किया जाए, हाउस होल्ड के लिए यूज किया जाए इसके, तो वहाँ पे बन जाएगी वो consumer goods कहलाएगी। कि मैंने यहाँ पे आपको डायग्राम वगैरह दे रखे हैं, आप अच्छे से समझ सकते हो कि जिसमें जो प्रिंटिंग मशीन होती है, प्रिंटिंग मशीन अगर कोई भी सेलर होता है, प्रोड्यूसर होता है जो दुकान में रख के उसे फोटोकॉपी करता है, तो उसके लिए वो फिक्स एसेट का काम करेगी, ठीक है, capital goods का काम करेगी। और वहीं फोटोकॉपी मशीन अगर घर में रखता है और घर के लिए पर्पज़ के लिए यूज करता है तो वो ड्यूरेबल गुड्स में काउंट हो जाएगी, capital goods से नहीं कहलाएगी। चलो यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। इसमें छोटा सा टॉपिक ऐड और ऐड कर लेना कि इसके ऊपर जो भी खर्चा किया जाता है, या कंज्यूमर consumer goods लगा लो या capital goods के ऊपर, तो इन इन्हें क्या बोला जाता है, एग्रीगेट कंजप्शन एक्सपेंडिचर बोलते हैं। जो भी चीज़ का कंज्यूम किया जाता है तो उसे बोलते हैं एग्रीगेट कंजप्शन एक्सपेंडिचर। इसके अंदर सारे एक्सपेंडिचर ऐड कर देंगे, हाउस होल्ड के द्वारा जो खर्चा किया जाए वो, और गवर्नमेंट के द्वारा भी जो एक्सपेंडिचर किया जाए, कंज्यूम की जाए कोई भी गुड्स, ठीक है, और जो भी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन होती हैं उनके द्वारा भी जो भी कंज्यूम किए जाते हैं तो उनको सभी के सम को, यानी कि उन सबको जोड़ने के बाद में जो गुड्स बनता है, टोटल एक्सपेंडिचर बनता है, उसे बोलते हैं एग्रीगेट कंजप्शन एक्सपेंडिचर, ठीक है। ये ध्यान रखना, सभी के हाउस होल्ड, गवर्नमेंट जो कंज्यूम करती है, क्योंकि गवर्नमेंट भी तो कुछ डिफेंस वगैरह के गुड्स खरीदते तो उनके ऊपर भी जो खर्चा होता है वो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन होती है जैसे चैरिटेबल ट्रस्ट वगैरह होती है, उन सभी के टोटल एक्सपेंडिचर को जोड़कर निकलता है अपना एग्रीगेट कंजप्शन एक्सपेंडिचर।
यहाँ तक क्लियर। उसके बाद में यहाँ पे एक टॉपिक बनता है अपना कि फिक्स Investment के बारे में, मतलब कि जो भी, अ, Investment है उनको भी टाइप्स में बांट रखा है। तो Investment नॉर्मली तो बेसिक तो पता है कि व्हाट इज़ Investment. तो इन्वेस्ट, Investment आप बोल सकते हो कि Investment refer to increase the stock of capital. Investment एक ऐसा फ्लो है जो स्टॉक ऑफ Capital के अंदर इंक्रीमेंट लेके आता है, यानी कि लगातार उनको बढ़ाता है, तो उसे बोलते हैं Investment. जैसे कि मैंने कहीं पे भी पैसे लगाए और उससे मैं मशीन, कोई भी मशीन वगैरह ख़रीद रहा हूँ या कोई ऐसी लैंड ज़मीन वगैरह मैंने ख़रीद ली, तो वहाँ पे मैंने जितने पैसे लगाए तो वो मेरे लिए क्या कहलाएंगी, Investment कहलाएंगी, जो कि मेरी Capital को इंक्रीज कर रही हैं लगातार। ठीक है, जो भी स्टॉक था पहले था उससे बढ़कर मेरे 200 स्टॉक हो गया, तो उसमें बोल सकते हैं अपन Investment हुआ है। तो यहाँ पे फिक्स Investment के भी कंपोनेंट्स बना रखे हैं। फिक्स Investment यानी कि Investment के भी कंपोनेंट्स हैं। तो Investment Investment, के अंदर फिक्स Investment, दूसरा है inventory Investment. फिक्स Investment क्या होता है? Fix Investment refer to increase in the stock of fix asset of producer during an accounting year. मतलब कि फिक्स स्टॉक के अंदर, फिक्स एसेट के अंदर इंक्रीमेंट आए, इंक्रीज हो, तो उसे बोलते हैं फिक्स Investment. अब inventory लग गया तो inventory में आप बोल सकते हो कि ये पॉइंट ऑफ टाइम जो प्रोड्यूसर के पास में जो स्टॉक बच जाता है, यानी कि ऐसा गुड्स जो फिनिश गुड्स रखा हुआ है गोडाउन के अंदर, या अभी सेमी फिनिश गुड्स अभी चल रहा है, अभी बिकने के लिए नहीं, मतलब कि अभी प्रोसेस में है, अभी बन रहा है वो, और ऐसा गुड्स रॉ मटेरियल के लिए, दूसरा गुड्स क्या होता है, रॉ मटेरियल भी उनके पास रखा होता है, तो वो कहलाएगा inventory स्टॉक। यानी कि आप उसे inventory स्टॉक भी बोल सकते हो, inventory Investment भी बोल देते हो। ठीक है, तो दोनों में डिफरेंस तो यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। Investment के अंदर फिक्स Investment और दूसरा inventory Investment. ठीक है, तो यहाँ पे फिक्स Investment के मैंने कुछ एग्जांपल लिए हैं और inventory Investment के भी एग्जांपल है। जैसे कि कोई भी वुड वगैरह, लकड़ी वगैरह खरीदी जाती है तो एक एज इट इज़ एक तो हो सकता है inventory Investment. ठीक है, फिक्स Investment जो एक मशीन वगैरह, प्लांट वगैरह लगाया जाता है, लैंड वगैरह खरीदी जाती है, तो वो फिक्स Investment के अंदर काउंट होगा। ठीक है, यहाँ तक आपका क्लियर हो गया होगा। कल जो न्यू टॉपिक आएगा उसके अंदर आगे की स्टडी करेंगे, जिसमें अपन डेप्रीसिएशन फ्लो के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.